एंसीपी के राश्ट्री अध्यक्ष शरत पवार को भारतिय जन्ता पार्टी से विधान परिशत में भेजे गए विधायक गोपी चन पडार करने महराश्ट्र का कोरोना कहा साथ ही समाज में आपसी विरोध होने वाली बयान बाजी भी की जिसके खिलाब राज्य के उपराजधानी नाकपुर जीले के प्रवेशद्वार कहे जाने वाले कोंधाली में सामाजिक दूरी का पालन करते हुए भाजपा विधायक गोपी चन पडार कर का तीवर निशेत कि किया गया एस अवसर पर राश्ट्रवाधी कॉंग्रेस पार्टी के युवा इक स्वपनिल व्यास निती इन ठवले अपसर शेक राश्ट्रवाधी विध्यार्तिक कॉंग्रेस आकाश गजबे रजाप पठान सदाप पठान और अन्य कार्यकरता उने जम कर नारे बाजिकर पडाल करका निशेद व्यक्त किया सर्व प्रथम्मी निशेद व्यक्त करतो अखंड महाराष्ट्रा आनि देशा गरिता 15 वर्षा वसुन ज्या व्यक्ति ने संपूर्ण विकासा करिता योगदान दिले त्या व्यक्ति विशय गोपीचन पड़ करेंनी प्रसित दीचा हवसे पोटी जे विधान केले त्याच संपूर्ण महाराष्ट्रा चे संपूर्ण देशा ची आनि आदर निया शरत चंद्रजी पवार सहिबान ची माफी मागावी त्यान एक विनंति करतो आनि एक सक्त ताकित देतो कि आपन जर संपूर्ण महाराष्ट्रा सह शरत पवार सहिबान ची जर माफी मागित ली नहीं तर तुमाला नाखपूर जिल्यात येव देनार नहीं